नमस्ते, मेरा नाम डॉक्टर राजन मंसर है, मैं इस्टिटूट ओफ उरोलोजी जैपुर में कंसल्टेंट उरोलोजिस्टोर आज मैं आप लोगों से बात करूँगा टेस्टिकुलर एपसिस के बारे में टेस्टिकुलर एपसिस क्या होता है? टेस्टिज के अंदर जब एपसिस की केविटी बन जाती है, उसको टेस्टिकुलर एपसिस बोलते हैं टेस्टिज मेल के अंदर काफी important organ है जो की sex hormone और sperm बनाने का काम करता है आईए जानते हैं सबसे पहले कि टेस्टिज के अंदर एपसिस क्यों होता है? तो इसमें जो common कारण है वो है urinary tract infection किसी भी patient को prostate की problem हो, structure urethra की problem हो या patient को कोई भी non-eurological process के लिए catheterization किया हो इसके कारण से जो urinary tract में infection होता है वो infection काफी बाद testes में जाता है जैसा कि आप जानते हैं जो हमारा urinary tract है और reproductive tract है और दोनों connected होते हैं तो urinary tract में जो infection होता है वो infection testes के अंदर जाता है और infection समय से diagnose ना हो या काफी बार proper treatment ना हो तो वो मावाद का रूप या abscess का रूप ले लेता है दूसरा जो common कारण है वो है sexually transmitted infection किसी भी patient को sexually transmitted infection हो तो वो infection भी urinary tract में infection करता है urinary tract में infection similarly जैसे मैंने भी बताया testicular abscess create कर सकता है तीसरा है diabetic patient काफी patient जो uncontrolled diabetes होता है patient immunocompromised होता है तो जरासा भी infection जो urinary tract में हो वो infection testes में जाके मावाद का रूप ले सकता है इसके लाबा कि कोई भी immunocompromised patient हो उनको urinary infection हो तो यह infection भी testicular abscess create कर सकता है काफी rare cases में आप देखते हैं इन में से कोई करण नहीं है urinary tract infection भी नहीं है patient को diabetes नहीं है कोई sexual transmitted infection की भीच्छी नहीं है तो हम लोगों को जो important है tuber closest को भी दिमाग में रखना चाहिए काफी बार tuber closest body में कहीं और होता है वो blood के थो epididymus में epididymus से testis में infection create करता है और काफी बार मवात का रूप ले लेता है तो next step है patient को क्या तकलिफ होती है जब भी testicular abscess होगा patient को काफी severe pain होगा testicular swelling होगी patient को बुखार होगा patient को यदि urinary infection के कारण से हुआ है तो urine में जलन होगी urinary symptoms भी हो सकते हैं इसके लाबा patient को generalized body weakness, कमजोरी महसूस होना यह सारी तकलिफ हैं भी patient को हो सकती है जब भी किसी भी patient को इस तरह की तकलिफ हो तो वो इसको अपने nearest urologist को जाके मिलना चाहिए urologist से मिलकर वो आपको पहले तकलिफ को जान लेता है आपको basic history ले लेता है पो क्या तकलिफ हो यह जान लेता है और आपकी तकलिफ के आदार पे कुछ जाचे पहले physical examination करेंगे वो physical examination से काफी कुछ clear हो जाता है कि test use में कितनी swelling है test use में epsis होने के chances है या नहीं है यह सारी चीज़े clear होती है examination के बाद कुछ simple test होते हैं जैसे कि कुछ blood test और sonography जैसे कि आपका जो diagnosis है वो clear हो जाता है कि test use में मवाद है या नहीं है test use में मवाद या epsis diagnose होने के बाद इसका जो पहले treatment रहता है वो है IV antibiotics काफी अच्छी antibiotics दे के infection को control करना होता है एक सब्सक्राइब करने के कोशिच करनी पड़ती है काफी patient में IV antibiotics से epsis resolve भी हो जाता है जब यह IV antibiotics के बाद भी epsis resolve नहीं होता है या फिर काफी patient जो proper treatment नहीं लेते हैं जिनके अंदर जो epsis होता है वो पूरे testis को ही involve कर लेता है testis को damage कर देता है ऐसे patient के अंदर हमें testis को निकालना भी पड़ता है इस process को बोलते हैं orchidectomy तो आज आपने जाना कि testis क्या होता है इसके होने के क्या कारण होते हैं इसके अंदर क्या लक्षान होते हैं इसको कैसे diagnose करेंगे और इसका क्या treatment रहेगा आपको testis related कोई भी query हो कोई भी top हो तो screen पर दिएगा इन मेरे नमबर पर आप मुझे call मुझे डाइक WhatsApp कर सकते हैं नमस्कार